चाहे तो नर बन जाए, चाहे तो नारी। मार्कंडेय पुराण में अनुसुईया के तीन पुत्र चंद्रमा, दत्तात्रेय और महर्षि दुर्वासा के जन्म का विवरण आता है। यह तीनों ही देव शक्तियों के अंशावतार थे। उनकी चेतना का संबंध ब्रह्मांड की अदृश्य शक्तियों के साथ था, जबकि शरीरों का निर्माण रासायनिक ढंग से हुआ था। कथा इस प्रकार है। एक बार सती अनुसुईया ने ऋतु स्नान किया। प्राकृतिक जीवन में रहने के कारण उनका सौंदर्य वैसे ही अपरिमित था। स्नान के बाद तो जैसे स्वयं कामदेव ही उनके शरीर में उतर आए। रजोदर्शन के उपरांत श्रृंगार किए हुए अनुसुईया को देखकर एकाएक महर्षि अत्रि का मन कामोद्वेग से विचलित हो उठा। इससे उत्पन्न हुए विकार को व्यर्थ न जाने देने के लिए उन्होंने तीन प्रकार के रसायन, एक रजोगुणी जिसे विष्णु का अंश कहते हैं, दो सतोगुणी ब्रह्मा का अंश और तीन तमोगुणी शिव का अंश तैयार किए। यह तीनों एक प्रकार से अंड थे जिनमें उन्होंने अपने वीर्य कोश स्थापित किए। भ्रूण के विकास के लिए उचित परिस्थितियां आवश्यक होती हैं, इसलिए इन तीनों को बाद में उन्होंने अनसुईया के गर्भ में बिना संभोग के प्रतिष्ठित किया। यही गर्भ अंत में क्रमशः चंद्रमा, दत्तात्रेय और दुर्वासा के रूप में जन्मे। इन तीनों संतानों में अपने अपने रसायनों के प्रकृति गुणों के साथ दैवी गुणों की बहुतायत थी। तामस मनु की उत्पत्ति भी इसी प्रकार स्वराष्ट्र नामक राजा के प्रभाव से एक हरिणी के गर्भ से हुई थी। इनमें शारीरिक दृष्टि से पशुओं के लक्षण होते हुए भी मानसिक दृष्टि से प्रकांड पांडित्य था। नृपति स्वराष्ट्र ने यह विद्या बहुत तप करके पाई थी। उन्होंने पंचाग्नि विद्या का गहन अध्ययन, अन्वेषण और प्रयोग किया था। रावण स्वयं बड़ा वैज्ञानिक था। उसने भी अपनी मंदोदरी के उदर से एक ऐसे ही भ्रूण को जन्म दिलाया था, पर पीछे उसने उसे असफल मानकर समुद्र में फिंकवा दिया। इस भ्रूण की विलक्षणता यह थी कि उसमें लाखों वीर्य कोश एक साथ विकसित हो गए थे। गर्भ में यह संभव न था कि वे सब बच्चे हो जाते। दबे रहने के कारण अविकसित रह गए।
इसीलिए यह प्रयोग असफल हो गया था। यही भ्रूण बहते बहते एक पीपल की जड़ों में अटक गया। वीर्य कोशों में जीवन तो था ही, सम्मिलित भ्रूण छितर गया और वे सब पीपल का दूध चूस चूस कर उसी तरह बढ़ने लगे जैसे कोई एक कोशीय जंतु प्रोटोजोआ विकसित होता है। आखिर समुद्री आहार ले लेकर यह सब एक लाख पुत्रों में परिणत हो गए। उनमें सबसे प्रथम बालक नारांतक नाम से प्रख्यात हुआ। शेष सब भाइयों को लेकर उसने विहवावल राजधानी बनाकर स्वतंत्र राज्य स्थापित किया। यह सभी एक लाख भाई जुड़वा भाइयों के समान इतने मिलते जुलते थे कि बाहर का कोई भी व्यक्ति उनमें से किसी की भी पहचान नहीं कर सकता था। अरब में पाए जाने वाले फायनिक्स पक्षी, यह पक्षी वहाँ रेगिस्तान में छठवीं शताब्दी तक पाए जाते रहे, के संबंध में भी एक ऐसी ही पौराणिक आख्यान आता है, जिसमें यह बताया गया है कि रेगिस्तान में एक जगह राख पड़ी हुई थी। एक संत ने उसमें से ही युवा फायनिक्स को बनाया। ऐसा लगता है इस राख में प्रजनन वाले कोई अंश रहे होंगे और संत उनका जीव विज्ञान से संबंध जानते रहे होंगे, तभी उनके लिए यह संभव हुआ होगा। रघुवंश में युवनाश्व नामक राजा एक बार जंगल में भटककर ऋषियों के आश्रम में पहुंच गए। उन दिनों इस आश्रम में इस तरह का एक प्रयोग चल रहा था। विविध रसायनों से भरा एक घड़ा यज्ञ वेदी में रखा गया था। यज्ञ के माध्यम से ऋषिगण उसमें जीवात्मा उतारने का प्रयत्न कर रहे थे। घड़े का अधिकांश भाग जल था। स्मरण रहे, प्रोटोप्लाज्मा जिससे जीवित शरीरों का निर्माण होता है, उसमें अधिकांश भाग जल का ही होता है। रात में सब लोग सो गए। युवनाश्व भी यज्ञ मंडप के समीप ही सोए थे। रात में उन्हें प्यास लगी। वहां कहीं पानी नहीं दिखाई दिया। प्यास रोक सकने की स्थिति में भी वे नहीं थे। अंतोतगत्वा उस घड़े से ही जल लेकर उन्होंने पी लिया। अभिमंत्रित जल उनके उदर में गर्भ के रूप में बढ़ने लगा। ऋषियों के लिए यह और भी कौतूहल की बात हो गई थी, इसलिए वे बराबर युवनाश्व की देखभाल करते रहे। अंत में पूर्ण विकास होने पर युवनाश्व की दाहिनी कोख की शल्यक्रिया करके बच्चे को जीवित निकाला गया। यह बालक ही मानधाता नाम से विश्वविख्यात हुआ।
सुद्युम्न की कथा अग्निपुराण में आती है। वह पुरुष से स्त्री बन गया था। तब उसका नाम इला हो गया था। इला एक दिन राजकुमारी के वेश में वन विहार के लिए निकली। सोम के पुत्र बुध ने उसे देखा तो कामासक्त हो उठे। उन्होंने इला को वहीं स्वीकार कर लिया। बुध उसी प्रकार की नक्षत्रीय शक्ति हैं जिस प्रकार सूर्य और चंद्रमा। वह कोई पुरुष नहीं था। बुध की चेतना शक्ति ने ही इला के गर्भ में प्रवेश किया था। इसी अमैथुनी सहवास से पुरुरवा नामक प्रतापी राजा का जन्म हुआ। भारतीयों में गोत्रों के नाम सूर्यवंशी, चंद्रवंशी आदि नाम से चलते हैं। यह इन्हीं आख्यानों से प्रारंभ हुए हैं। अर्थात यहाँ अमैथुनी संतानों का प्रचलन किन्हीं दिनों में सामान्य बात थी। यहाँ का वैदिक युग और पुराण काल दोनों ही विज्ञान की चरम प्रगति के काल थे। उन दिनों दैव शक्तियों के आवाहन और धारण द्वारा अमैथुनी संतानें उत्पन्न करके सैकड़ों सफल प्रयोग हुए। यदि भारतीय अपने आप को यो प्रत्यक्ष देववंश का माने तो इसमें आश्चर्य जैसी कोई बात नहीं होनी चाहिए। प्रारंभ के स्वयंभू पुरुष की उत्पत्ति भी तो ईश्वरीय ही है। उस पद्धति के बीच में भी कभी भी पुनः नया रूप दे पाना संभव हो पाए तो उसमें किसी को आश्चर्य नहीं करना चाहिए। आज विज्ञान इस दिशा में तेजी से प्रयोग कर रहा है और एक दिन आने वाला है जब प्रयोगशालाओं में बच्चे उत्पन्न होंगे और उपरोक्त पौराणिक कथाओं की पुष्टि करेंगे। आज जो लोग वेद पुराणों को कल्पना की उड़ान कहते हैं, वही उन्हें सत्य सिद्ध होते अपनी आंखों से देखेंगे। वैज्ञानिकों ने जीवित शरीर की इकाई प्रोटोप्लाज्मा का विश्लेषण कर लिया। उसमें hydrogen, nitrogen, oxygen, silicon, carbon, sodium, calcium, chlorine, गंधक, फास्फोरस, मैग्नीशियम और आयोडीन तत्व पाए जाते हैं। उन सबको प्रकृति से प्राप्त किया जाना संभव हो गया है। अब उसमें चेतना डालना भर शेष रह गया है। जिस दिन यह भी हो जाएगा, उस दिन अमैथुनी संतानों का निर्माण भी होने लगेगा। तब संतान के लिए न स्त्री की आवश्यकता होगी, न पुरुष की। किन्हीं प्रकाश किरणों से कृत्रिम संतानें उसी प्रकार तैयार कर ली जाया करेंगी, जैसे घड़े से कुंभज ऋषि को पैदा कर लिया गया था। पैतृक गुणों की दृष्टि से यह संतान देव शक्तियों का ही प्रतिनिधित्व करेंगी। कोश।
सेल जीवित पदार्थों द्वारा बनाए जाते हैं। पहले भोजन का प्रोटीन बनता है और फिर प्रोटीन से सेल। भोजन को निर्जीव कहें और कोश सेल को जीवित, तो प्रोटीन को उनके बीच की इकाई कहेंगे। प्रोटीन ही सजीव सेल्स का निर्माण करते हैं। इसके बिना हाथ, पांव, पेट, मुंह, दांत आदि कुछ नहीं बन सकते। मुर्गी के अंडों में प्रोटीन आश्चर्यजनक रूप से बढ़ता पाया गया है। इससे यह आशा हो गई है कि जिस प्रकार अन्न से अमीनो एसिड और अमीनो एसिड से 24 तत्वों में बदलता हुआ जीवित कोश बन जाता है, उसी प्रकार प्रोटीन सीधे भी रासायनिक क्रियाओं से तैयार किया जा सकता है। विशेषज्ञों का अनुमान है कि वंश परंपरा और विकास के लिए यह प्रोटीन की बनावट और विशेषता ही सहायक है। कोर्नेल विश्वविद्यालय और फेलर इंस्टीट्यूट न्यूयॉर्क आदि में यह पता लगाया गया है कि न्यूक्लिक एसिड, जो लक्षण बीज जीन्स के मूल होते हैं, और अमीनो एसिड दोनों के अणु मिलकर ही शरीर का भवन और चेतना तैयार करते हैं। जीवित सेल में प्रोटीन के उत्पादन का पता लगते ही अमैथुनी सृष्टि का निर्माण प्रारंभ हो जाएगा। मियामी फ्लोरिडा विश्वविद्यालय के आणविक विकास संस्थान के डॉक्टर सिडनी फॉक्स और उनके सहयोगी का ध्यान उस ओर गया है जब पृथ्वी में पहली बार जीवन का आविर्भाव हुआ होगा। उस समय तो यहाँ गैस, ताप और पानी ही रहा होगा। इसलिए एक ऐसा थिएटर तैयार करके डॉक्टर फॉक्स परीक्षण कर रहे हैं जिसमें वैसा ही वातावरण रहे जैसा जीवन के प्रादुर्भाव काल में रहा होगा। उन्होंने देखा गैसों को गर्म करने से अमीनो एसिड बनते हैं। इस एसिड को गर्म करने से वह प्रोटीनाइट का रूप ले लेता है। यदि उसमें पानी मिला दें तो एक ऐसा जटिल तत्व बन जाता है जो हमारे कोषाणुओं से बहुत कुछ मिलता जुलता है। यदि जीवित सेल की इस तरह रचना संभव हो गई तो केवल उस ढांचे का निर्माण ही शेष रह जाएगा जिसमें भरकर मनुष्य, पशु पक्षी, कुत्ते, बिल्ली कोई भी आकृतियां बना लेना संभव हो जाएगा। समझा जाता है कि नर और मादा का संयोग होना संतानोत्पादन के लिए आवश्यक है, पर यह मान्यता बड़े आकार वाले विकसित जीवों पर ही एक सीमा तक लागू होती है। छोटे जीवों में अगणित जातियां ऐसी हैं जिनमें प्रजनन के लिए साथी की सहायता लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती।
अपने शरीर में रहने वाली उभय योनियां समयानुसार आप ही संयोग बना लेती हैं और उस आत्मरति से ही प्रजनन का अध्याय पूरा हो जाता है। पुरुष प्रजनन कोश स्पर्म में स्त्री और पुरुष दोनों के ही गुण सूत्र संभाव्य हैं। उसी प्रकार बिना पुरुष के समायोजन के अकेले अंड स्त्री का प्रजनन कोश की निषेचन क्रिया से भी संतान उत्पन्न की जा सकती है। स्मरणीय है कि गुणसूत्रों का दुगना हो जाना ही गर्भाधान की क्रिया का कारण होता है। संसार के इतिहास में ऐसे उदाहरण सैकड़ों की संख्या में भरे पड़े हैं, जब केवल स्त्री ने ही संतान को जन्म दिया हो अथवा पुरुष ने अकेले ही कोई बच्चा पैदा किया हो। स्त्री पुरुषों में से किसी का भी सहयोग न हो, ऐसे प्राणियों के जीवन की संभावनाएं भी अब सत्य सिद्ध होने जा रही हैं और इस तरह विकासवाद के सिद्धांत की धीरे धीरे धज्जियां उड़ने जा रही हैं। शरीर मात्र आत्मा का आवरण। स्त्री के बीज कोश ओवम और पुरुष के बीज कोश स्पर्म के मिलन से नए शिशु का जन्म और संतति क्रम इस संसार में चल रहा है। पर यदि इसी क्रम को समय की लंबी पाबंदियां पार करते हुए पीछे सुदूर अतीत में ले जाएं तो एक प्रश्नवाचक चिन्ह लग जाता है। सृष्टि का श्री गणेश करने वाली सत्ता क्या थी? इस संबंध में जीवशास्त्रियों और दार्शनिकों ने अपनी अपनी तरह से विवेचना की है। जीवशास्त्री इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि सृष्टि का वर्तमान स्वरूप और विकसित मनुष्य की उत्पत्ति एक कोशीय जीव के क्रमिक विकास का प्रतिफल है, किंतु अपनी शक्ल निरंतर बदलते रहने वाला एक कोश वाला जीव अमीबा इस बात की घोषणा करता है कि संसार में प्राकृतिक नियम अंतिम सत्य नहीं। अंतिम व्यवस्था जीव चेतना के अंतराल में निहित है। अमीबा नर नारी के संयोग से जन्म नहीं लेता। अमीबा बढ़ते बढ़ते जब पूर्ण प्रौढ़ अवस्था में आता है तो उसके शरीर का प्रथतावलास प्रोटोप्लाज्म अर्थात शरीर का रसायन भाग और केंद्रक न्यूक्लियस, जिनमें इसके जीवन के लक्षण होते हैं, दोनों दो भागों में विभक्त हो जाते हैं और इस तरह के एक नए स्वस्थ शिशु का जन्म हो जाता है।
अमीबा की वंश वृद्धि का क्रम इसी भांति चलता रहता है, जो इस बात का उदाहरण है कि व्यवस्था की दृष्टि से सृष्टि ने आज जो भी रूप ले लिया हो, पर सृष्टि उद्भव और विकास की सारी शक्ति जीवन के मूल तत्व इच्छा शक्ति पर आधारित है। स्पंज नाम का एक छिद्रिष्ट फाइलम पोरीफेरा जीव भी इसी कोटि में आता है। स्पंज के शरीर से चार किलियां निकल आती हैं, मानो वह किसी बीज के अंकुर हों। कुछ दिन में यह किलियां हरकत करती हैं, जिससे स्पंज गोलाकार चक्कर काटने लगता है। यह किलियां एक स्पंज के बीज कीट के दूसरे के डिंब कोश से मिलने के कारण पैदा होती हैं और यही स्पंज के अंदर विकसित होकर उसके किसी एक छेद से निकलकर नए स्पंज के रूप में जन्म ले लेती हैं। पर यह इनकी वंश वृद्धि का एक तरीका है। दूसरा तरीका अमीबा की तरह का ही है। स्पंज का शरीर बढ़कर बड़ा हुआ हिस्सा ही शरीर से अलग होकर दूसरा स्पंज बन जाता है और इस बात को प्रमाणित करता है कि समष्टि जीवन चेतना का एक अनादि तत्व है। वह तत्व अपनी ही इच्छा से, सृजन की शक्ति से नितांत संपन्न और समर्थ है। छत्रिक, जेलीफिश और इसी तरह के कुछ अन्य जीव भारतीय दर्शन के रई और प्राण तत्व का प्रतिपादन करते हैं। सृष्टि के मूल में प्रकृति और पुरुष की यह दो शक्तियां ही जहां इकट्ठी हो जाती हैं, वहां एक स्वतंत्र ब्रह्मांड जीव की सृष्टि हो जाती है। वैसे दोनों दो भिन्न पूरक तत्व हैं। छत्रिक के वृषण हाइड्रा के समान परिपक्व हो जाने पर फूट पड़ते हैं। उसमें से छितरी हुई शुक्रकोशाएं पानी में तैरने लगती हैं। जहां कहीं डिंब कोश का संयोग हो जाता है, शुक्रकोशाएं एक से दो, दो से चार की गुणोत्तर गति से बढ़ने लगती हैं। छत्रिक प्रारंभ में डिंब कीट लार्वा की शक्ल ले लेता है और फिर पानी की निचली जमीनी सतह पर जाकर बैठ जाता है। आधा इंच के इस लार्वे में कई स्थानों पर दरार पड़ जाती हैं। धीरे धीरे सभी दरारों वाले हिस्से टूटकर अलग हो जाते हैं और जितने भी टुकड़े हो जाते हैं सब के सब नवजात छत्रिक बन जाते हैं।
भिन्न भिन्न शरीर जीवात्मा के भिन्न भिन्न क्षेत्र और यंत्र हैं। उनकी मूल चेतना एक ही समष्टि तत्व की अंश मात्र है। उसका यह महत्वपूर्ण उदाहरण है। जो एक सर्वांगपूर्ण यंत्र पा गया है तो उसकी लौकिकता और भौतिकता में ही वह फूला नहीं समाया। आज की भौतिकतावादी तृष्णाएं और मानवीय समस्याएं इसी आसक्ति के परिणाम हैं। यदि मनुष्य विचार और विवेक से काम ले तो मनुष्य और मनुष्येतर प्राणियों की विचित्रताएं ही यह समझा देती हैं कि मनुष्य का सत्य उसकी आत्मचेतना है, शरीर नहीं। जो काम वह शरीर के विभिन्न अंगों से ले सकता है, वह अपनी मूल चेतना के विकास द्वारा चेतना से चेतना में ही ले सकता है। कद्दू दाना टेपवर्म एक ऐसे ही उदाहरण वाला फीता कीड़ा है। उसे न तो हाथ पांव उपलब्ध हैं और न मुंह। वह तो सुअर से लेकर मनुष्य शरीर तक जहां कहीं भी पहुंच पाते हैं, रक्त शिराओं के द्वारा मांसपेशियों में घुस जाते हैं और अपने शरीर से ही दूसरे के अंग से रस चूसकर बढ़ते रहते हैं। यही स्थिति नर शक्ल कीट की होती है। पाँच इंच लंबे शरीर में आगे दो मूछें जो उसे बहिरंग जगत की सूचना देने में एरियल का काम देती हैं। पेट के ऊपर पतली पूंछ और दो पंख मात्र होते हैं, कोई मुंह नहीं होता। ऐसी स्थिति में उसका एक ही काम रह जाता है, प्रजनन। मादा को गर्भान्वित कर पड़े रहने भर तक ही उसका सारा जीवन सीमित है। मनुष्य भी यदि भोग परायण जीवन मात्र जिए तो उसमें और इन कीट पतंगों में क्या फर्क रहे। जबकि मनुष्य को परमात्मा ने एक बहुत ही उपयोगी यंत्रों से जटित मुकुटमणि शरीर प्रदान किया है। घ्राणेंद्रिय श्वास के लिए बनाई है। श्वास से ऑक्सीजन तत्व मिलता है, यही उसका उपयोग है। उसके लिए तरह तरह की खुशबुएं जुटाना उद्देश्य नहीं। ऐसा रहा होता तो परमात्मा ने मे फ्लाई कीड़ों को भी बढ़िया वाली नाक से सुसज्जित किया होता। यह कीड़ा अपनी त्वचा से ही श्वास लेकर आधी जिंदगी काट देता है, पीछे उसके गलफड़ भी निकल आते हैं। भंभीरी ड्रैगन फ्लाई नामक जीव की आंखों से मनुष्य की आंखें क्या तुलना कर सकती हैं। इसके पंख और शरीर में ही विधाता ने सौंदर्य नहीं भरा, अंग अंग में दिव्यता भर दी। संभव है उसे संसार को दिव्य भाव से देखने का गुण रहा हो और उसी के अनुरूप उसे ऐसा शरीर मिला हो।
मनुष्य की दो आंखें दोनों में कुल दो ताल लेंस, वह भी अधिक से अधिक 180 डिग्री में घूमकर देख सकती हैं। पर ड्रैगन फ्लाई है जिसकी आंखों में विधाता ने कई कई हजार छपहल ताल जड़े हैं। वह अपनी गर्दन को स्वतंत्र रूप से तीस तीन सौ शिक्षा तीन सौ साठ डिग्री में घुमाकर देख सकता है। सिल्वर मछली के मुंह में दो मूछें होती हैं, आंखें नहीं होती, पर क्या मजाल कि आंखों वाले उसे पराजित कर दें या परेशान करें। उसकी यह मूछें ही आंख का काम देती हैं। जो बातें अन्य लोग आंखों से भी नहीं देख सकते, वह अपने दोनों एंटीनाओं से सिल्वर मछली बखूबी देख लेती है। घोंघों लैंड स्नेल के लिए पतझड़ ऋतु मरण तुल्य होती है। पौधों से खुराक मिलनी बंद हो जाती है, तब घोंघे अपने कवच में घुस जाते हैं और किसी सुरक्षित स्थान में बैठकर बिना कुछ खाए, बिना पिए और सांस लिए उसी स्थान पर बैठकर जाड़ा बिता देते हैं। एक बार एक वैज्ञानिक रोडिनियस इल्ली का अध्ययन कर रहे थे, जहां उन्होंने अन्य आश्चर्यजनक सत्यों की खोज की। वहां एक बार यह भी देखा कि पांचवी अवस्था की रोडनियस इल्ली का सिर कट गया, तो भी वह ग्यारह महीने तक जीवित पड़ी रही। यह उदाहरण इस बात का प्रमाण है कि जीव चेतना प्राकृतिक गुण नहीं, एक स्वतंत्र सत्ता है, जिसकी विशेषताएं नैसर्गिक विशेषताओं से भिन्न कोटि की हैं। पूर्णता के गुण आत्मचेतना में हैं, अतएव हमें आत्मा का अनुसंधान करना चाहिए। शरीर तो यंत्र मात्र है। समुद्री झींगे लोबस्टर की दो मूछें होती हैं, जो उसके शरीर से भी लंबी होती हैं। यह उसकी स्पर्शेंद्रिय का काम देती है। जिस प्रकार कोई रडार यंत्र दूर दूर की सूचनाएं देता रहता है, उसी प्रकार झींगे की यह मूछें जब वह सो रहा होता है तब भी उसे आसपास के वातावरण की सूचनाएं देता रहता है। इसकी विचित्र आंखें इस तरह की होती हैं मानो एक डंडे में दो मोती जड़ दिए हों। उन्हें वह इधर उधर हिलाकर देखता रहता है।
प्रकृति के यह विलक्षण रहस्य जब तक अप्रगट हैं तब तक हम स्थूलताओं से घिरे हैं। ये रहस्य पूर्णतया प्रकट होंगे तो चेतन शक्तियों की महत्ता का पता चलेगा। हम यह मानने को विवश होंगे कि चेतन शक्तियों ने जब धरती में मनुष्य का आविर्भाव किया होगा तब प्राकृतिक परिस्थितियां ही उनके लिए पर्याप्त रही होंगी। विकासवाद की जटिलता से गुजरकर विकसित प्राणी तैयार करना उसके लिए आवश्यक न रहा होगा। प्रकृति के विलक्षण रहस्यों को प्रकट करने में संलग्न विज्ञान अभी तो कई जीवों के बारे में यही निश्चित नहीं कर पाया है कि वह वनस्पति है अथवा जंतु। समुद्र में पाया जाने वाला एक कोशीय जीव डायटम किस श्रेणी में रखा जाए, यह अभी तक विवाद का विषय बना हुआ है, इसीलिए उसे उभयनिष्ठ माना है। भारतीय तत्वदर्शियों ने इस सारे गूढ़ ज्ञान के आधार पर वृक्षों को संधि योनि कहा तो इसमें कोई अत्युक्ति नहीं है और न कोई अस्वाभाविकता है। अथर्ववेद में कहा है, इयं कल्याणे जरा भर्त्यस्मारिति गृहे यस्यै कृताशये स यश्चकार नजार सः। अर्थात यह आत्मा जो कल्याण करने वाला है, अविनाशी तत्व है और मर्त्य प्राणी के घर शरीर में रहता है। जिसे इस आत्म तत्व का बोध हो जाता है वह सुख प्राप्त करता है और वह सब प्रकार से आदरणीय तथा सम्मानास्पद है। जो भी हो, इन प्रमाणों से यह तो स्पष्ट हो ही जाता है कि वृक्ष वनस्पति हो अथवा जंतु, प्राणी आत्मसत्ता सभी में विद्यमान है। वह स्वयं को किस प्रकार प्रकट करे या चुनने के लिए वह स्वतंत्र है तथा यह भी कि कौन सी योनि धारण करे, इसका चुनाव करने के लिए भी स्वतंत्र है।